नमस्कार स्टूडेंट, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप अभी भी CUET का एग्ज़ाम देने के बाद, ये जो नया नया परीक्षा का व्यवस्था बनाया है सरकार ने कि CUET का एग्ज़ाम देने के बाद आपको तमाम टॉप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का मौका मिलेगा। मुझे पता है जो B Tech करने के चक्कर में है वो भी उसका एग्ज़ाम दिए हैं, जो B.Sc के चक्कर में है, जो BA के चक्कर में है, या जो Polytechnic करना चाहते हैं या कुछ अन्य ग्रेजुएशन डिग्री करना चाहते हैं, वे सारे लोग CUET का एग्ज़ाम दिए हैं। अब बात आती है यहाँ पर, अगर CUET में आपका नंबर अच्छा नहीं आता है, आपको मनचाही यूनिवर्सिटी नहीं मिल पाती है, तो आप क्या करेंगे? तमाम रास्ते आपके पास हैं कि आप BA करोगे, B.Sc करोगे, B Tech करोगे, Polytechnic करोगे या BBA BCA करने लगोगे। अगर बहुत टेक्निकल सोचोगे तो BBA BCA में इंटर कर सकते हो। तो आज की वीडियो आपके कैरियर से संबंधित है। आप B Tech में से, B.Sc में से, BA में से और इसके अलावा अगर आप BCA करते हैं तो इन चारों में से कौन सा आपके लिए बेहतर होगा? अगर चारों आपके लिए बेहतर सूटेबल नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए, इसके बारे में ये वीडियो आज है। तो हम एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले हम हाई फाई कॉलेज की बात करेंगे जिसमें B Tech आता है। तो B Tech की कैटेगरी ऐसी है जो बहुत मीडियम परिवार जो होगा या जो गरीब परिवार से बच्चे बिलोंग करते होंगे उनके लिए B Tech नहीं है, क्योंकि B Tech करने के लिए ज़्यादातर प्राइवेट कॉलेज ही आपको मिलेंगे। गवर्नमेंट कॉलेज की बहुत ही दुर्लभता है और उन गवर्नमेंट कॉलेज में मोस्ट टैलेंटेड स्टूडेंट पहले से दाखिला ले चुके हैं। आप एवरेज फैमिली से बिलोंग करते हैं, एवरेज पढ़ाई लिखाई का लेवल है आपका, आपको क्या करना चाहिए? अगर आप B Tech करते हो तो मिनिमम 4 साल का समय आपको इन्वेस्ट करना है। ये टाइम टेकिंग हो गया। उसके बाद 4 सालों में एक साल के पीछे 1 लाख रुपए कम से कम खर्च होंगे। अगर आप बहुत ही मीडियम खर्च करने वाले स्टूडेंट बन के पढ़ते हैं तो 1 लाख रुपए मिनिमम, उसके बाद 4 साल B Tech हुआ, 4 लाख रुपए 4 साल समय, प्लस उसके बाद अच्छी कंपनी के प्लेसमेंट के लिए आप पता नहीं कब तक वेट करोगे। और प्लेसमेंट भी अगर आपको मन मुताबिक नहीं मिलता है तो उस वक्त आपका मन डाइवर्ट होगा, आपका दिमाग डाइवर्ट होगा। दोस्तों के कहने पर, सोसाइटी को देख करके आप कहेंगे मैं IAS की तैयारी करूंगा तो जल्दी क्वालिफाई कर पाऊंगा, क्योंकि ये कहानी आजकल गढ़ी जाती है कि जो IAS इस वक्त बन रहे हैं उनमें से ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट B Tech किए हुए होते हैं। और ऐसा माना जाता है कि जो स्टूडेंट B Tech कर लेता है उसका माइंड सामान्य ग्रेजुएशन करने वालों की तुलना में ज़्यादा तेज़ होता है और इस वजह से वह IAS की परीक्षा को पास कर लेता है। तो ये कहानी आप जब सुनेंगे तो आपके मन में भी आएगा कि यार मैं 4 साल B Tech करूंगा, 4 लाख रुपए लगाऊंगा, उसके बाद फिर से 4 साल IAS की तैयारी करूंगा। कुल मिला जुला करके आपकी पढ़ाई का जो एक प्रोसीजर है वो लॉन्ग ड्यूरेशन में कन्वर्ट हो जाता है।
और उसके बाद भी अगर आपकी आर्थिक स्थिति ठीक ठाक रही तो आप पढ़ पाएंगे, नहीं तो फिर आप नॉर्मल जो प्लेसमेंट होगा वही नौकरी करके आप अपनी जीविका जीने लगेंगे, शादी विवाह हो जाएगा और आप एक बंधन में बंध करके अपनी लाइफ को जीना शुरू कर देंगे। यही हाल है B.Sc करने वालों का, BA करने वालों का। आप B.Sc करते हैं तो सिर्फ आप ग्रेजुएट कह जाएंगे, नौकरी कुछ नहीं मिलने वाली है। B.Sc करने से, BA करने से कोई प्लेसमेंट नहीं मिलने वाला कहीं भी। तो आपको प्लेसमेंट चाहिए, चाहे गवर्नमेंट प्लेसमेंट मिले चाहे प्राइवेट प्लेसमेंट मिले, बिना प्लेसमेंट के आप कैसे आगे बढ़ पाओगे? तो आपको प्लेसमेंट लेने के लिए आप कहोगे मैं अब स्नातक हो चुका हूँ, मुझे अच्छी सी नौकरी चाहिए। तमाम अधिकारी पद के पोस्ट पर SSC CGL में जाने लगेंगे, बैंक के लिए तैयारी करने लगेंगे, IAS PCS की तैयारी करने लगेंगे, तमाम तैयारी में आप जुट जाएंगे। और वह ऐसी तैयारी है जिसका कोई थाह नहीं है। थाह एक भोजपुरी शब्द है, देहाती और लोकल वर्ड है, जिसका कोई समुद्र की तरह पता नहीं है, बारिश की तरह पता नहीं है कब आएगा कब जाएगा, कितना बारिश होगा कितना नहीं होगा, कि ऊपर ऊपर चला जाएगा। कहने का मतलब है कि सरकारी नौकरी की तैयारी में आप कभी कोई सीमा रेखा नहीं बना सकते हो कि इतने दिन में मैं पास कर लूँगा, इतने दिन में मेरा प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगा, इतने दिन में मुझे जॉब मिल जाएगा। तो कुल मिला जुला करके यह भी प्रक्रिया एक लंबे समय के लिए हो जाती है, लॉन्ग ड्यूरेशन में यह भी प्रक्रिया कन्वर्ट हो जाती है। BA किया, फिर उसके बाद 4 साल 5 साल 6 साल तैयारी किया, तमाम तैयारी किया, तमाम परीक्षाओं को पास किया, मुकदमा हुआ, कोर्ट में गया, लाठी डंडा चला, धरना हुआ, तमाम प्रोसीजर ये सब करना पड़ रहा आजकल, तो वो सब आपको करना पड़ेगा। और अब आप बात करते हैं Polytechnic का। अगर आप Polytechnic करने जाते हैं तो आपको 3 साल लगेगा। प्लेसमेंट इसमें बहुत ही कम पैसे का होता है, 10, 12, 15 हज़ार मैक्सिमम सैलरी देने वाली कंपनियां आपको हायर करेंगी। तो आपको लगेगा कि मैं जेई बन के 50 से 60 हज़ार पर मंथ की सैलरी वाली जॉब कर सकता हूं। तो आप नहर विभाग में, सिंचाई विभाग में, बिजली विभाग में, रेल विभाग में जेई बनने की तैयारी करना शुरू कर दोगे और नवरत्न कंपनियों में भी आप अपना भाग्य आजमाने की कोशिश करोगे। तो फिर ये भी एक प्रक्रिया हो गई लॉन्ग ड्यूरेशन में, क्योंकि अगर सरकारी नौकरी के लिए आपने थिंक बना लिया, आपने सोच लिया, तो समझिए कि मिनिमम 5 साल 4 साल आपको देना ही देना है उसके पीछे, क्योंकि वैकेंसी आने में, वैकेंसी का प्रोसीजर पूरा होने में, कोर्ट में जाने में, कोर्ट से फाइनल होकर आने में, आपको ज्वाइन लेटर देने में, टोटल सारी चीज़ें लॉन्ग ड्यूरेशन में कन्वर्टेड होती हैं। और पता नहीं आपके भाग्य में वो चीज़ है कि नहीं है, क्योंकि वहाँ पर लाखों दावेदार होते हैं, लाखों दावेदार में से आप अपनी किस्मत आजमाते हैं।
अगर ये सब मैं इस तरह बता रहा हूँ कि जैसे कि ये सारी चीज़ें बेकार हैं, बेकार नहीं है, सारी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन इन चीज़ों में स्ट्रगल बहुत ज़्यादा है, संघर्ष बहुत ज़्यादा है, समय बहुत ज़्यादा लगता है। तो अगर आपको समय ज़्यादा लगाना है, पैसा ज़्यादा लगाना है, लंबे समय तक 8 से 10 सालों तक नौकरी के पीछे भागते रहना है, तब तो आपके लिए ये सारे विभाग, ये सारी नौकरी, ये सारी पढ़ाई, सारा करियर ठीक है। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म में आपको कुछ बेहतर करना है, छोटे में आपको कुछ बेहतर करना है, बेस्ट करना है, जहाँ पर गांव से लेकर के विदेश तक आपका नाम हो, ऐसी चीज़ करने से आपको भागना नहीं चाहिए, आपको ज़रूर करना चाहिए। जैसे आज के टाइम में कोडिंग का बहुत ज़्यादा क्रेज है। अब आप समझेंगे कोडिंग क्या चीज़ है। अगर कोडिंग नहीं होता तो आप मुझे अपने घर से देख नहीं पाते, सुन नहीं पाते। सबसे पहले अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मुझे सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, अच्छे से समझ पा रहे हैं, तो यह एक कोडिंग करने वाले इंसान की देन है। कोडिंग का ही then है कि आप internet, social media, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp या कोई भी वेबसाइट या गूगल, अगर कोडिंग है तो गूगल है, अगर कोडिंग है नहीं है तो गूगल नहीं है। बात समझ में आ रही है? यानी आज का समय तकनीकी का समय है, तो कोडिंग की दुनिया में भी तमाम अलग अलग वेराइटीज़ हैं। कुछ लोग कहेंगे अगर सर जी कोडिंग करना है तो मुझे कितने महीने का कोर्स करना चाहिए, तो अन्य लोगों से अगर आप जानकारी लेंगे, पड़ोस में या गांव में किसी से पूछेंगे या गूगल में सर्च करेंगे तो आपको जस्ट डायल वाले मिल जाएंगे और उसमें नंबर मिल जाएगा। आप उनसे बात करेंगे तो कहेंगे हमारा यहाँ 8 महीने का कोर्स होता है, 6 महीने का होता है, प्लेसमेंट होता है 15 से 20 हज़ार मंथली का, आपको सिर्फ 25-30 हज़ार एक बार देना है, 6 महीने पढ़ना है, हम आपको प्लेसमेंट दिलवा देंगे। तमाम बातें ऐसे हो जाती हैं। लेकिन कोडिंग का फील्ड आपके लिए बिल्कुल नया है। आप इसमें करियर बनाने के लिए आप बहुत ही जो पुराने से पुराने सॉफ्टवेयर इंजीनियर हों उनसे आप बात करिए, उनसे मिलिए। अगर सॉफ्टवेयर इंजीनियर आपको नहीं मिलते हैं आपके गांव में, अगल बगल या पहचान में, रिश्तेदारी में, तो आप गूगल पे, यूट्यूब पे सर्च कीजिए, कम से कम 50 वीडियो देखिए, उसमें से आप जिसको बेस्ट समझिए उसके द्वारा बताए गए कदम उठाइए। नहीं तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता रहा हूँ, उसको फॉलो कीजिए। देखिए सबसे पहले होता क्या है, अगर आप 10वीं पास करके चपरासी की नौकरी कर लेते हैं तो भी आपको कहा जाएगा कि आप सरकारी नौकरी कर रहे हैं। बात को समझिएगा। उसके बाद जब आप 2 साल 4 साल चपरासी की नौकरी, पियोन की नौकरी करते हैं, तो फिर वहाँ प्रमोशन होता कि बाबू का पद खाली हुआ, चपरासी लोग प्रमोट किए जाएंगे, जिनके पास 12वीं या स्नातक की डिग्री होगी वे चपरासी से बाबू बन जाएंगे, क्लर्क बन जाएंगे। अब आपके पास एक समस्या आ गई कि आप तो 10वीं पास होकर जॉब कर लिए, आप इंटर पास रहते, BA किए रहते तो आपको बाबू बना दिया जाता है। और जो बाबू बन के नौकरी करता है फिर कुछ दिन बाद प्रमोशन होता है कि भाई अब अधिकारी बनना है।
प्रमोशन हो रहा है तो जिसके पास पीजी की डिग्री है वही सिर्फ प्रमोशन का हकदार होगा। तब आप सोचेंगे मेरे पास अगर पीजी की डिग्री होती तो मैं अधिकारी बन जाता, मैं हेड बन जाता। तो ऐसे कोडिंग में भी होता है कि अगर मैं इतना लैंग्वेज पढ़ा होता, इतना प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ा रहता तो मैं 60,000 मंथ की नौकरी कर लेता। मैं अगर ये कोडिंग वाली लैंग्वेज पढ़ा होता, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अगर मुझे पता होता तो मेरा प्रमोशन हो जाता, मैं 1 लाख रुपए पर मंथ की जॉब पा जाता। या कुछ दिन बाद आपको ऐसा लगेगा कि जो मेरे ऑफिस में जो लोग इतनी ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की पकड़ रखते थे वे लोग अमेरिका चले गए, उनका सिलेक्शन हो गया 2 लाख महीने पर, और मुझे ये चीज़ नहीं मालूम था, इस नाते मैं नहीं जा पाया। तो मिला जुला करके कोडिंग में भी बहुत सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेज हैं जिन्हें आप पढ़िए और समझिए, जैसे कि HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript, jQuery, PHP, ये तो दुनिया पढ़ती पढ़ाती है। आप इससे ऊपर की चीज़ करो ना, आप रिएक्ट JS कीजिए, आप नोड JS कीजिए, आप कोटलिन पढ़िए, आप व्यू JS पढ़िए, आप रियल टाइम जो डेटा फेच होता है, गूगल मैप जिस टेक्नोलॉजी पे काम करता है उससे रिलेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़िए, आप C++ पढ़िए, C पढ़िए। तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पढ़ना चाहिए और सब में टाइम लगता है। तो इतना देर मैं बात कर रहा हूँ, बहुत लंबे टाइम से बात कर रहा हूँ। अब आपको पढ़ने के लिए क्या करना होगा, तो मैं आपको सबसे सस्ते में और सबसे ज़्यादा टिकाऊ और सबसे ज़्यादा अच्छे ढंग से शुद्ध हिंदी में पढ़ाने वाली संस्था का नाम बताना चाहता हूँ, जिसका नाम है वेब इंस्टीट्यूट। ये बिहार की संस्था है जो पूरे ऑल ओवर इंडिया में और विदेशों में भी इसके स्टूडेंट हैं। आप इसमें 1000 रुपये प्रति माह की फीस दे करके आप कोडिंग की दुनिया का जीरो से लेकर के हाई लेवल तक, यानी जीरो से लेकर एडवांस लेवल तक का कोडिंग लैंग्वेज पढ़ सकते हैं। अब आप कहेंगे 1000 रुपये पर मंथ तो बहुत कम फीस है। देखिए, अगर कोई संस्था बहुत अच्छे से पढ़ाती है तो वह 1000 अपनी मिनिमम फीस को मंथली इंस्टॉलमेंट में कन्वर्ट करके आपसे फीस लेगी। अगर कोई आपके साथ चीटिंग करने वाली संस्था है तो वो एक साथ आपसे कहेगी 18,000 मिनिमम इंस्टॉलमेंट है, 20,000 मिनिमम इंस्टॉलमेंट है, 50,000 मिनिमम है। मतलब वो आपसे मोटी रकम फर्स्ट टाइम में ही लेते हैं, ताकि आपको अगर उनका कोर्स, उनके पढ़ाने का अंदाज़, उनके पढ़ाने का स्टाइल समझ में न आए तो भी आप उन्हें मजबूरी में ना छोड़ पाएँ, उनके साथ अपना पैसा सधाने के लिए बने रहें। ठीक है। और जो संस्था एकदम अपने 100% मेहनत से आपको पढ़ाती है, जिसको विश्वास है कि मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट मुझे कभी नहीं छोड़ेंगे या मेरे पढ़ाए स्टूडेंट मुझे लास्ट तक पढ़ेंगे या मुझसे लास्ट तक पढ़ेंगे, वह अपना मिनिमम मंथली फीस देते हैं कि भाई जब तक आपको समझ में आए तब तक पढ़िए। अब आप सोचिए, मतलब आपके साथ चीटिंग करना होता तो इस संस्था का भी फीस मिनिमम 10, 12, 15 हज़ार रहता कि एक बार में आपको इतना ही जमा करना है। लेकिन नहीं, इनको मालूम है कि हम अगर 1-1 हज़ार लेके पढ़ते हैं तो स्टूडेंट आराम से दे भी पाएगा और पूरा कोर्स कर पाएगा, क्योंकि ज़्यादातर ग्रामीण छात्रों को पढ़ाना, समझाना, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनाना इस संस्था का मेन उद्देश्य है।
तो आप लोग इस संस्था के साथ जुड़िए। डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का मैंने लिंक दिया, उस वेबसाइट पर जाइए, फ़ोन नंबर मिल जाएगा साइट पर, फ़ोन पे बात करिए, उनसे समझिए, उनसे पूछिए क्या क्या ज़रूरतें हैं, पूरा देर तक बात कीजिए भविष्य के बारे में, करियर के बारे में, प्लेसमेंट के बारे में, फीस के बारे में, हर चीज़ टर्म एंड कंडीशन अपना बताइए, उनसे पूछिए, समझिए, अच्छा लगे तो ज्वाइन कीजिए। आज की वीडियो इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। Thank you.